सर्दियों में Masroom बहुत अच्छे मिलते हैं, एकदम ताज़े-ताज़े से और सस्ते भी मिलते हैं। तो आज मैं Masroom से बहुत ही चटपटा और मज़ेदार रेसिपी बनाऊँगी, जिसे आप Starter में भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम Masroom को काट के ले लिया है, साथ में शिमला मिर्च और प्याज ले लिया और मैंने यहाँ थोड़ा सा मैदा लिया है और उसमें वन पिंच के लगभग नमक डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरीके से इसका गाढ़ा घोल बना के तैयार कर लेंगे। घोल उतना गाढ़ा होना चाहिए कि जब हम Masroom को इसमें डिप करें तो अच्छी तरीके से Masroom की इस पर कोटिंग हो जाए। और दूसरे साइड मैंने पैन में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा खासा गर्म होना चाहिए और साथ में मैंने यहाँ लहसुन और मिर्च को बारीक काट के ले लिया है। तेल गरम हो गया और ये हमारी मैदे की स्लरी भी तैयार है। अब हम इसमें Masroom को डिप करेंगे और डायरेक्ट पैन में डालते जाएँगे। इसी तरीके से सभी Masroom को फ्राई कर लेंगे। Masroom को हाई फ्लेम पे ही फ्राई करें, लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो Masroom से पानी निकल आएगा, जिसकी वजह से एक तो तेल के छींटे भी आएँगे और Masroom सॉफ्ट हो जाएँगे तो खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो आप इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करें ताकि ये ज़्यादा क्रिस्पी भी लगे, क्योंकि हम इसे Starter के रूप में सर्व करने वाले हैं तो क्रिस्पी रहेगा तो खाने में ज़्यादा मज़ा आएगा। अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। यहाँ देख सकते हैं Masroom को मैंने फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। मैंने यहाँ सारे Masroom को फ्राई करके निकाल लिया है। अब इसी में हम शिमला मिर्च और प्याज को फ्राई करेंगे, लेकिन तेल ज़्यादा है तो तेल को हटा देंगे और साथ में हम प्याज और शिमला मिर्च डाल के फ्राई कर लेंगे। आप अपने हिसाब से शिमला मिर्च और प्याज को थोड़ा सा कम या ज़्यादा फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत लोगों को बिल्कुल हल्का सा फ्राई Starter में ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ज़्यादा पका हुआ अच्छा लगता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा फ्राई कर सकते हैं। मैंने यहाँ शिमला मिर्च प्याज को भी फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। देख सकते हैं बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन हल्के हल्के से गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने इसे फ्राई किया है। आप चाहें तो बिल्कुल लाइट फ्राई कर सकते हैं। अब उसी तेल में हम थोड़ा सा लहसुन जो बारीक काट के रखा था और हरी मिर्च डाल देंगे और इसे भी आधे मिनट के लिए पका लेंगे। लहसुन मिर्च जैसे ही पक जाए हम इसमें दो चम्मच Schezwan chutney डाल देंगे। अगर आपके पास Schezwan chutney नहीं है तो आप इसमें टोमेटो केचप और साथ में लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। बस इसमें और कुछ नहीं डालना है। Schezwan chutney के साथ इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और बहुत ही मज़े का Starter बन के तैयार होता है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स, बिना मेहनत का बहुत झटपट बन के तैयार होता है। आप एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बस अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अभी तक का प्रोसेस अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। लास्ट में हम इसमें नमक डाल के अच्छी तरीके से एक बार मिला लेंगे और फिर गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। बड़ों से बच्चों तक मेहमान जो भी आए आप उनको एक बार ये बना के इस सीज़न में खिलाएगा, उन्हें बहुत पसंद आएगा।
और Schezwan chutney मार्केट में भी बहुत ईज़िली मिल जाता है। अगर आप इसे घर पे भी बनाना चाहें तो घर पे भी बहुत ईज़िली बना सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you friends, bye bye.